हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे मुगल साम्राज्य के पतन में योगदान देने वाले प्रमुख कारणों के बारे में। पहले हम बात करते हैं Shifting Allegiance of Zamindars के बारे में। मध्ययुगीन काल के दौरान दो वर्गों ने राज्य की शक्ति को सम्राट के साथ साझा किया, जमींदार और रईस। जमींदार अपनी भूमि के वंशानुगत मालिक थे, जिन्हें वंशानुगत आधार पर कुछ विशेष अधिकार प्राप्त थे। उन्हें विभिन्न रूप से रईस, राजा, ठाकुर, खूत या देशमुख के रूप में जाना जाता था। उन्होंने साम्राज्य में एक महत्वपूर्ण स्थान पर कब्जा कर लिया, क्योंकि उन्होंने राजस्व संग्रह और स्थानीय प्रशासन में मदद की, जिसके लिए उन्होंने सैनिकों को बनाए रखा। यद्यपि मुगलों ने जमींदारों की शक्ति पर अंकुश लगाने और किसानों से सीधा संपर्क बनाए रखने की कोशिश की थी, लेकिन वे पूरी तरह सफल नहीं हुए थे। औरंगजेब के शासनकाल में ही जमींदारों की शक्ति और प्रभाव में उल्लेखनीय वृद्धि हुई थी। इसका सबसे बड़ा परिणाम यह हुआ कि क्षेत्रीय निष्ठा को प्रोत्साहन मिला। कई स्थानीय जमींदारों ने साम्राज्य की कमजोरी का फायदा उठाने और अपने लिए स्वतंत्र राज्य बनाने के लिए साम्राज्य के भीतर अन्य शक्तिशाली वर्ग, कुलीन वर्ग की मदद की। अब बात करते हैं Jagirdari Crisis की। कुलीनों में वो लोग शामिल थे जिन्हें या तो बड़ी जागीरों और मनसब सौंपे गए थे या मुगल सूबों के सूबेदार नियुक्त किए गए थे। उन्हें बनाए रखने की जिम्मेदारी दी गई थी। इस वर्ग में कई राजपूत शासक, सूबेदार और मनसबदार शामिल थे। मुगल शासन को अक्सर कुलीन के शासन के रूप में परिभाषित किया गया है, क्योंकि इन रईसों ने साम्राज्य के प्रशासन में एक केंद्रीय भूमिका निभाई थी। हालांकि अकबर ने उनके लिए सुगठित संगठन प्रदान किया था, लेकिन धर्म, मातृभूमि और जनजाति के आधार पर कुलीनों में विभाजन था और प्रत्येक वर्ग ने अपना एक समूह बनाया। बाद के मुगलों के शासन के दौरान विभिन्न समूहों के बीच आपसी दुश्मनी, ईर्ष्या और सत्ता के लिए संघर्ष एक मजबूत केंद्रीय नेतृत्व के प्रभाव में न केवल सम्राट की प्रतिष्ठा को कम किया, बल्कि साम्राज्य के पतन में भी योगदान दिया। अब बात करते हैं Rise of Regional Aspirations की। औरंगजेब के शासनकाल में जाट, सिख और मराठों जैसे शक्तिशाली क्षेत्रीय समूह ने अपने स्वयं के राज्य बनाने के लिए मुगल राज्य के अधिकार को धता बताते हुए देखा। वे अपने प्रयासों में सफल नहीं हुए, लेकिन उन्होंने अपने अपने क्षेत्रों में राजनीतिक घटनाओं के भविष्य के पाठ्यक्रम को प्रभावित किया। राजनीतिक प्रभुत्व के लिए साम्राज्य के खिलाफ उनके निरंतर संघर्ष ने साम्राज्य को काफी कमजोर कर दिया। औरंगजेब और उसके बाद बहादुर शाह फर्स्ट ने राजपूतों को दबाने का प्रयास करके उन्हें मुगलों के खिलाफ लड़ाई के लिए प्रेरित किया। बाद के मुगलों ने राजपूतों के साथ सुलह की नीति का पालन करने का प्रयास किया, लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी थी। राजपूतों को अब मुगलों पर इतना भरोसा नहीं था कि वे साम्राज्य के कल्याण के लिए उनके साथ सहयोग कर सके। मराठा भी दुर्जय दुश्मन बन रहे थे। उनका उद्देश्य पहले केवल महाराष्ट्र के क्षेत्र पर नियंत्रण हासिल करने का था, लेकिन इसमें जल्दी पूरे भारत में सरदेशमुखी और चौथ की वसूली के लिए मुगल सम्राट से कानूनी मंजूरी प्राप्त करना शामिल हो गया। वे उत्तर की ओर बढ़े और 1740 तक गुजरात, मालवा और बुंदेलखंड के प्रांतों पर अपना प्रभुत्व फैलाने में सफल रहे। साम्राज्य के खिलाफ राजपूत संघर्ष और मराठों को बढ़ती महत्वाकांक्षा और शक्ति ने इस प्रकार मुगल शक्ति पर प्रतिकूल प्रभाव डाला। अब बात करते हैं Economic and administrative Problems के बारे में। समय के साथ अमीरों और उनके रैंकों या मंसूबों की संख्या में तेजी से वृद्धि हुई थी।
उनके बीच जागीर बांटने के लिए बहुत कम जमीन बची थी। औरंगजेब ने रिकॉर्ड पर जागीरों से बढ़ी हुई आय दिखाकर जागीरों या बेजागीरों की तीव्र कमी की समस्या को हल करने का प्रयास किया, लेकिन यह एक अदूरदर्शी उपाय था, क्योंकि अमीरों ने किसानों पर दबाव बनाकर अपनी जागीरों से दर्ज आय वसूल करने की कोशिश की। इसलिए अमीर और किसान दोनों विरोधी थे। फिर युद्ध हुए। सम्राटों और अमीरों की विलासितापूर्ण जीवन शैली, खालिसा भूमि में कमी, इन सब का बोझ राज्य पर पड़ा। परिणाम यह हुआ कि राज्य का व्यय उसकी आय से बहुत अधिक हो गया। इसके अलावा कोई महत्वपूर्ण वैज्ञानिक और तकनीकी प्रगति नहीं थी जो एक स्थिर अर्थव्यवस्था में सुधार कर सके। एक बार फलते फूलते व्यापार ने साम्राज्य के खजाने को समृद्ध नहीं किया, भले ही यूरोपीय व्यापारियों ने तटीय भारत के साथ घुसपैठ की। ये आर्थिक और प्रशासनिक समस्या औरंगजेब की मृत्यु के बाद ही बढ़ी। जब शासक कमजोर और अक्षम थे, तब साम्राज्य केंद्रीकृत प्रणाली द्वारा कुशलतापूर्वक प्रशासित होने के लिए बहुत विशाल हो गया था। तो ये थे कुछ कारण मुगल साम्राज्य के पतन के। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट जरूर करें।